ग्राम पंचायत वाडधामना में बीते दस साल म्हाडा कॉलोनी में लोग निवास करते हैं, लेकिन उन्हें समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। कॉलोनी में समस्याओं का अंबार लगा हुआ है। मूलभूत सुविधा देने का वादा करने वाले म्हाडा अब सुविधा देने में असफल साबित हो रहे हैं। बुधवार को म्हाडा कॉलोनी निवासी म्हाडा के nagpur ऑफिस पर धड़के मुख्य अभियंता से समस्याओं का समाधान हो इस पर चर्चा की, लेकिन निवासियों को आला अधिकारियों ने केवल आश्वासन देकर वापस कर दिया। कॉलोनी में पानी, बिजली, स्वच्छता की भारी समस्या है। साफ सफाई कभी होती नहीं। यहाँ पर बच्चों के लिए गार्डन नहीं। रात के समय असामाजिक तत्वों का डर बना रहता है, वहीं जहरीले सांपों का भी डर बना रहता है। निवासियों को सुरक्षा भी नहीं, निवासियों को सुरक्षा भी नहीं है। म्हाडा ने 240 कमरों का निर्माण तो किया, लेकिन आज भी असुविधाओं के घेरे में है। ग्राम पंचायत को लोग निवासी टैक्स अदा करते हैं, फिर भी उन्हें सुविधा नहीं मिलती है। बताया गया कि पंचायत को म्हाडा ने कॉलोनी हैंडओवर नहीं करने से ग्राम पंचायत सुविधा नहीं दे रही है। सात मंजिल की तीन इमारत बनी है, लेकिन असुविधा होने से यहाँ पर लोग निवास करने नहीं आ रहे हैं। जिनके पास घर नहीं है, ऐसे 20 से 25 परिवार मजबूरन निवास कर रहे हैं। कॉलोनी में सुविधा देने की मांग निवासियों ने म्हाडा के अधिकारियों को की है। अब देखना यह है कि कब तक म्हाडा के अधिकारी लोगों को सारी सुविधाएं मुहैया कराते हैं। नहीं कराने पर नागरिकों द्वारा आंदोलन की चेतावनी भी दी गई है। बताया गया कि मनपा एनआईटी की ओर से म्हाडा को सहकार्य नहीं मिलने से समस्या निर्माण हो रही है। संजय मालधुरे, निशांत पाखरे, प्रशांत माधवे, भूषण देशकर, मिलिंद भगत, सुनंदा धकाते ने म्हाडा के कार्यकारी अभियंता रेणुका अवताड़े को समस्या हल करने ज्ञापन सौंपा। सोसाइटी करने के लिए निवासियों को कहा गया, जब तक सोसाइटी नहीं होगी तब तक विकास नहीं होगा। सोसाइटी के बाद ही सारी सुविधाएं मिलेंगी। INBCN NEWS के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।